हेलो दोस्तों कैसे आप सभी लुग श्वागे थे को फिर से आप सभी का आर्केर इस्टडी सीटेट पॉइंट यूटूब चैनल पे इससे आपको सीटेट बियर डियलर इन सब वो एक्जामों में इससे बहुत सारे प्रशन बनते हैं तो चले सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि विकास को प्रभावित करने वारे बहुत सैसे कारक होते हैं बहुत सैसे फैक्टर्स होते हैं जो हमारे विकास को बालक के डिवलप से करेंगे कि जो जो महत्पुन कारक है उसको मैं आप सबो को इस वीडियो के मादम से बताऊंगा जिसमें से सबसे पहले मैं बताऊंगा अनुवानसिक्ता के बारे में जिसको अंग्रेजी में हेरीडिटी कहते हैं या हमारे बालक के विकास को बहुत ही ज्यादा प्रभावि करता है और वह हम असपस टूप से हमें महसूस होती है उसको हम लोग ये देख पाते हैं कि किस तरह से अनुवानसिक्ता बालक के विकास को प्रभावित कर रहा है जैसे कि उसके सारे दिक लंबाई चोड़ाई इत्यादी अगर माता पिता को उनके अगर अच्छे लंबे च इसका एफेक्ट मिलता है अगर माता पिता गोड़े हैं तो बच्चे को अभी गोड़े होने की शंभावना बहुत जादा बनती है ना हलाकि हर जगा ये काम नहीं करती है कभी कभी इसका उल्टा भी हो जाता है कि माता पिता गोड़े हैं फिर भी बच्चे काले भी हो जात विखास को प्रभावित करता है, वहीं दूसरी काड़क के अगर हम बात कर लें, तो जन्व एवं जन्व की पूर्व की प्रिस्थितिया, देखें यह बहुत ही मातपून काड़क है, और इसको समझना बहुत जरूरी बनता है, जैसे कि बालक का विखास मा के गर्व से ही शु बास्त उसके पौश्टिक भोजन मिल नहीं कि नहीं, उनको उस्ची देखवाल ओ रही यह अत्वा नहीं हो रही है, अगर उस समय में माता को अगर सुष्ट अच्छा रहें पौश्टिक भोजन मिल पाए, उस्ची देखवाल हो चके, तो बालक भी एक सुष्थ एवं पुर्व की परिस्तितियां भी बालक के विकास को प्रभावित करती है यह भी एक बहुत ही महत्पुन काड़क है अगर मा का शारीक स्वास्त अच्छा होगा तो बालक का विकास भी अच्छा होगा अगर मा का शारीक स्वास्त अच्छा नहीं रहेगा तो बालक का विगास भी अच्छा डंग से नहीं हो पाएगा इसलिए जन्म की पुर्व की परिस्तितियां बालक के विगास को प्रभावित करती है तीसरा पॉइंट हम आपके लिए लेकर काए हैं पोशन ठीक है पोशन जिसको हम लोग बोलते हैं भोशन के नाम से भी कह सकते हैं लेकिन भोशन में और पोशन में अंतर है भोशन का मतलब है कि हम जो भी चीज़ खा लिए वो हमारे लिए भोशन है तो पोशन अगर बच्चे को अच्छा से मिलेगा तो साड़ीक विकास पे अच्छे धंग से हो पाएगी अगर पोशन यानि संतुरी ताहर नहीं मिल पाएगी बच्चे को तो बच्चे का विकास अबरुद हो जाएगी वहाँ पे ऐसे में बच्चे कुपोसित हो जाते हैं या फिर अन्य कई प्रकार के बिमानियों से गर्षित हो जाते हैं तो आपने क्या देखा कि पोशन बालक के विकास को भी बहुत अच्छे धंग से प्रभावित कर रहा है अच्छे से मिलेगा कोई तो बालक की विकास की गती तिब्र हो जाएगी अगर पोशन अच्छे से नहीं मिल पाएगा तो बालक की विकास की गती धीमा हो जाएगी स्थिर हो जाएगी है ना तो पोशन बालक की विकास को इस तरह से प्रभावित करता है मिला पोशन तो ठीक है नहीं मिला तो बच्चे को अनेको प्रकार की बिवारिया हो जगती है जैसे कुपोशित जो एक सिंपल सा सहदारन सा बिमारिय है जिससे आप सब लुग परचीत होंगे अपने साड़े ऐसे खाड़क होते हैं जैसे कि सबसे पहली बात कर लें कि वातावरण में अगर बच्चे का महाल जिस परिस्तिती में बच्चे रहा रहा है जिस प्रिवेश में रहा है अगर वो शकारात्मक है तो उस पर क्या पड़ेगा शकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा और वहीं दूसरी तरफ गाली गलोज वाले महौल में अगर बच्चे रहते हैं तो वह बच्चा भी गाली गलोज सीख जाता है और उसी के जैसे अपने आपको ढाल लेता है तो आप सोच रहे होंगे कि बच्चे को तो किसी ने गाली गलोज सीखाया नहीं फिर वो गाली कैसे सीख लिया तो आप सब को पता आए कि बच्चे में एक गुन होती है अनुकरन करने की है ना वह एक जन्मजात गुन होती है और बच्चे स्टार्टिंग दौर में या फिर जब कभी भी अनुकरन के द्वारा ही सीखते हैं तो बच्चे जैसे जैसे अपने आजपरोस में बड़यों को करते हुए देखेंगे, अपने मित्रों को करते हुए देखेंगे, वैसे ही वह अभी करना परियास करेगा, तो उसको अगर धार्मिक परवेस मिलती है, तो बच्चे भी धार्मिक हो जाएंगे, गाली गुलोज वाले परवेस आगला आता है आमारा जेंडर को ले कर करते हैं यानि कि हमारी जेंडर को ले कर कर कि जो भेधभाव कि zit एज का जी है अगला है स moved को प्रभावित करते हैं哇 उस उसकी मानसिक विखास पर ये प्रभाव डालता है कि आखिर वो ऐसा क्या है कि उसको अच्छे स्कूल में भेजा जा रहा है पढ़ने के लिए अच्छे भोजन दिये जा रहे हैं अच्छे उसको फैसलेटीस दी जा रही है हर चीज दी जा रही है और मुझे ऐसा नहीं दी जा लेंगिक भेदभाव की कारण भी बच्चे का विकास बढ़ता है और साथिशत अबुद भी होता है ठीक है लड़का लड़की जिसे कि सिक्छा में भेदभाव किया जाता है खेल कूद में भेदभाव किया जाता है उसके रहन सहन में पहनावे में भेदभाव किया जाता ह अभी कहने कही बालक विकास में सयोग भी करती है और बालकक के विकास अगर अच्छे ढंक से नहीं हो पाया है तो इसका कालक भी वही वह होती है कि परिवार की शमाजिक आर्थिक स्थिति शमाजिक और आर्थिक स्थिति समझे कहने का मतलब आर्थ जो उसको गरिवी और अमेरी का यहाँ पर यह चीजे हैं इस टर्म में मैं आपको समझाँगा कि बालक की विखास में परिवार की आर्थिक स्थिती का भी प्रभाव देखने को तो मिलता है जिसे किसी परिवार के आर्थिक स्थिती दैनिये है दैनिये कहने का मतलब है कि वो आर्थ से वो परिवार बाकी के परिवार के तुलना में कम जूर है और तो उसमें क्या होगा कि उस परिवार के बच्चे को उसी तरंग से खानपान नहीं मिल पाएगी उसको जो पोशन नहीं मिल पाएगी पहनावे नहीं मिल पाएगी उसको जो ज़रत की चीजे होगी वो चीजे उसको समय पे नहीं मिल पाएगी क्यों क्योंकि वह आर्थिक रूप से देनिये है आर्थिक स्थिति उसकी क्या है देनिये है तो जब चीजे सही शे नहीं मिल पाएगी जवरत की चीजे नहीं मिल पाएगी तो सवभाबिक सी बात है कि आपका विकास वहां पर रु आर्थिक इस्तिति से क्या है शंपन्य है तो उसका आप क्या पाईएगा कि वेसे प्रिवार के बच्चे को जो आर्थिक रूप से संपन्य होते हैं वेसे प्रिवार के बच्चों में क्या होता है कि उसको जो भी जरुत की चीजे होती है उसको समय शमय पर मिलती रहती है चु से मिलेगी तो उसका विकास भी अच्छे डंग से हो पाएगा इसलिए परिवार की समाजिक और आर्थिक स्थीती भी बालक की विकास को कुछ इस तरह से प्रभावित करते हैं जो आपने यहाँ पर अभी जाना इसको ठीक है आगे होते हैं हमारे सिक्छक सिक्छक की बात करें है ना अगर किसी खास बालक को इग्नोर कर दे या पर किसी खास बालक पर वो विसेस ध्यान दे तो ऐसे में एक बालक का विकास अच्छे डंग से हो पाएगा और वही दूसरे बालक का विकास वहाँ पर अबुरुद हो जाता है इसलिए कहा गया है कि बालक की विकास में सि सिक्षक देती हैं बच्चों में अगर सिक्षक अच्छ विखास भिकास नहीं सुने चाहिए थि भच्चे को खेलकूद में वयाम की नियमित आदत होनी चाहिए थी तो ये सारे गुन ये सारे चीज़े एक सिक्षक सिखाते हैं बच्चों को अगर सिक्षक इस तरह के चीज़ों को कमी कर देंगे तो कहीं न कहीं बच्चे का विगास रुख जाएगा थम साजाएगा और प्रभावित भी होगा तो इस तरह से एक सिक्षक बच्चे के विगास को प्रभावित करते हैं अब आजकल के जमाने में सबसे ज़्यादा जो बच्चे के विगास को प्रभावित करते हैं वह है जनसंचार माध्यम मिडिया मिडिया के अंतरकत आप पाईएगा कि बहुत से बच्चे हैं जो आज कल टेलिविजन, लैप्टॉप, डेक्स्टॉप, गूगल, इंस्टागराम, फेस्बुक, फिल्म, मैकजीन इत्याजे को देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते रहते हैं इसके बिना बच्चे की कलपना ही नहीं की जा सकती है, गूगल के बिना हो गया, इंस्टागराम के बिना हो गया, आपको फेस्बुक है, योटूब है, बहुत से ट्वीटर है, इस तरह के बहुत से सोसल मेडिया प्लेटफॉर्म है, जहां पे बच्चे आज कर इंगेज रहत यानि समानने अवस्था में किसी तरह के चेंजिंग लाता है कोई चीज तो उसको परभावित बोलेंगे परभावित का मतलब सिर्फ नेगेटिव नहीं होती है पोजेटिव भी होती है तो जैसे आप लोग यहाँ पर देख लिजिए कि आप हमारे वीडियोज को देख रहे हैं तो किसकी साहिता से देख रहे हैं आप यूटूब की साहिता से देख रहे हैं तो यह क्या था यह भी हमारा एक सोशल प्लेटफॉर्म भी है समाजिक प्रेटफॉर्म भी है, सोशल मेडिया ही है है ना, तो यूटूब की साहिता से अभी आप हमारे वीडियोज को देख रहे हैं और यहां से कुछ सीख रहे हैं तो कुछ सीख रहे हैं, तो आपको क्या उड़ा है अपने ग्यान को बढ़ाने में इंस्टा पर भी बहुत सारे चीज़े ऐसे मिल जाएगी जहां सापको ग्यान बर्धक चीज़े मिलेगी फेस्बुक पर भी मिल जाती है, लेकिन ये तो हुआ हमारे शाकारात्मक याने की पॉजेटिव धंग से प्रभावित किया हमारे दैनिक जीवन को, हमारे विकास को दूसरी चीज़े आती है, यहाँ पर निगेटिवेटी है कि इससे बच्चे इसमें सारे चीज़ उपलब दे, यहाँ पर गूगल पर इंस्टाग्राम पर, फेस्बुक पर, टूइटर पर हमारे यूटूब पर, तो बच्चे अब डिपेंड करता है बच्चों पर कि बच्चे किसमें इंटरस्ट रखते हैं अगर वे अच्छे चीज़ें इंटरस्ट रखेंगे तो सभाविक सी बात है कि बच्चे का विकास यहाँ पर अधिक धंग अच्छे और हो पाएंगे लेकिन वही बच्चे अगर अपने टॉपिक से छोड़ करके अन्य टॉपिक पर इंटरस्ट रखेंगे जो उसके लिए उतना यूजपूल नहीं है जैसे गेम्स हो गया गाना वेगरा फिल्म वेगरा में जो उसके लिए उतना यूजपूल नहीं है तो फिर बच्चे का माइंड याबा डाइवर्ट होगा दूसरी तरफ और वहां से उसके अंदर दूसरी तरह की परविर्ती विक्सित हो जाएगे जो उसके लिए सही नहीं रहेगा तो इसलिए कहा गया है कि जन संचार के माद्यम वेगरा बालक के विर्दी और विकास यानि उसके विकास को उसके development को प्रवावित करते हैं और जन संचार के माद्यम में आपको बहुत सारे चीज़ आ जाएगी जैसे हमारा गूगल हो गया, इंस्टाग्राम है, फीसबुक है, टूइटर है, मॉवाइल फोन है, टेली विजन है, डेक्स्टॉप है, फिल्म है, मैगजीन है, अख़बार है, ये सारे के शारे चीज़ हमारे आते हैं, जन संचार के माध्यम में, जिससे सभी लोग कहें न कह एक दूसरे से जुड़े होते हैं, जन संचार के क्या मतलब है, कि जन का संचार हो रहा है, याने कि जन की बातों की संचार हो रही है, जन बोले तो व्यक्ति और संचार बोले तो उसकी बातों को फैलना है, तो व्यक्ति की बातों के फैलाने वाले ये सारे माध्यम है, गू प्रभाव को देखने को मिलेगा अगर वो टॉपिक से भटक करके वैसे चीज़ पर फोकस करें जो उसके लिए यूजफुल नहीं है तो फिर वहाँ पर उसको ना काड़ा तुमको प्रभाव देखने को मिलेगा तो यह कुछ मातपुन टॉपिक थी जुसको मैं आप सबों के चामने इसको चर्चा किया सेड कि विकास को किस तरह से प्रभावित करते हैं कौन को इसे कारक हैं जो प्रभावित करते हैं मैं उम्मीद करता हो कि यह टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी इसी तरह के और भी टॉपिक अगर आप देखना चाते हैं सीटेट बीए डियलेट के एकॉर्डिंग तो आरकार इस्टडी सीटेट पॉइंट योटूब चैनल फिए आपको इस तरह के बहुत से टॉपिक अपलब्द हैं आप वहाँ पर चेक आउट करके बार एकी से एक एक टॉपिक को देखिए आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है तो इस वीडियो में इतना ही था फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए देखते लिए हमारे चैनल आरकार इस्टडी सीटेट पॉइंट को धन्यवाद